बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to AMS High School. आज हम class टू का Math करेंगे। हमारा लेक्चर नंबर फाइव है ascending and descending order. Ascending यानी तरतीब साउदी, डिसेंडिंग तरतीब नज़ूली। असेंडिंग ऑर्डर तरतीब साउदी होता है, यानी छोटे से बड़े नंबर की तरफ अमाउंट को लिखना, और डिसेंडिंग ऑर्डर तरतीब नज़ूली यानी बड़े नंबर से छोटे नंबर की तरफ लिखना। जैसे यहाँ पर हमें एक एग्जांपल दी गई है, देखें जी, यहाँ पर सबसे पहला नंबर लिखा हुआ है two hundred thirty three, two hundred thirty two, उसके बाद है two hundred thirty one, two hundred thirty, two hundred twenty nine. अब हमने इसको असेंडिंग ऑर्डर में करना है, तो मैंने आपको बताया था कि असेंडिंग ऑर्डर क्या होते हैं, छोटी रकम से बड़ी रकम की तरफ जाना। इनमें सबसे छोटी रकम कौन सी है? Two hundred twenty nine. तो यहाँ पर हम लिखेंगे two hundred twenty nine. उसके बाद इससे जो बड़ा है वो है टू हंड्रेड थर्टी, उससे बड़ा है टू हंड्रेड थर्टी वन, उससे बड़ा है टू हंड्रेड थर्टी टू और लास्ट पर है टू हंड्रेड थर्टी थ्री। इसी तरह से अगर हम इन्हीं नंबर्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में करें तो इसका मतलब क्या होगा कि अब हमने बड़े नंबर से छोटे नंबर की तरफ लिखना है। हमारे पास ये क्वेश्चन दिया हुआ है। अब इसमें असेंडिंग में हमने छोटे से बड़े नंबर की तरफ गए थे, तो अब हमने क्या करना है जी, पहले सबसे बड़ा नंबर लिखना है। तो सबसे बड़ा नंबर है टू हंड्रेड थर्टी थ्री, तो यहाँ लिखेंगे टू हंड्रेड थर्टी थ्री, उससे छोटा है टू हंड्रेड थर्टी टू, फिर उससे छोटा टू हंड्रेड थर्टी वन, और उससे छोटा है टू हंड्रेड थर्टी और लास्ट पर है टू हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। यानी असेंडिंग ऑर्डर छोटे से बड़े नंबर की तरफ और डिसेंडिंग ऑर्डर बड़े नंबर से छोटे नंबर की तरफ। अब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, write these numbers in ascending order. Ascending order क्या होते हैं? छोटे नंबर से बड़े नंबर की तरफ जाना। अब इनमें से देखिए जी, सबसे छोटा नंबर कौन सा है? वन हंड्रेड थर्टी सेवन। तो यहाँ पर हम लिखेंगे One hundred thirty seven. One hundred thirty seven. अब देखें, इससे बड़ा कौन सा है? Two hundred nine. अब हम लिखेंगे यहाँ पर टू हंड्रेड नाइन। अब ये वाले दोनों नंबर हमने लिख लिए हैं। अब हमारे पास बाकी तीन नंबर बचे हैं। अब इनमें से देखते हैं जी छोटा कौन सा है। छोटा है फाइव हंड्रेड फोर्टी। यहाँ पर हमने लिख लिया फाइव हंड्रेड फोर्टी। ये नंबर भी हमने लिख लिया है। अब अगले नंबर दो बचे हमारे पास फाइव हंड्रेड एटी नाइन और सेवन हंड्रेड फोर्टी। इनमें से छोटा है फाइव हंड्रेड एटी नाइन। तो पहले हम फाइव हंड्रेड एटी नाइन को लिखेंगे और लास्ट पे आ जाएगा सेवन हंड्रेड फोर्टी। हाँ जी, अब अगला सवाल है write these numbers in descending order. अब डिसेंडिंग ऑर्डर क्या होंगे? बड़े नंबर से छोटे नंबर की तरफ। तो अब इन अमाउंट्स को पढ़ें, नंबर्स को पढ़ें। सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? नाइन हंड्रेड एटी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे नाइन हंड्रेड एटी। अब ये नंबर हमने लिख लिया। इसके बाद देखते हैं जी बड़ा कौन सा है। अब बड़ा है six hundred sixty. Six hundred sixty. इसको भी हमने लिख लिया है। अब हमारे पास तीन नंबर बचे हैं, इनमें से बड़ा है फोर हंड्रेड थर्टी टू। इस नंबर को भी हमने लिख लिया है। अब हमारे पास है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी और थ्री हंड्रेड सिक्सटीन। इनमें से बड़ा है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी और लास्ट पे आ जाएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटीन। डियर स्टूडेंट्स, इस टॉपिक में हमने असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर के बारे में सीखा है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है स्किप काउंटिंग बाय टेंस। हमने टेंस को स्किप करते हुए आगे नंबर्स को लिखना है।
और टेंस को स्किप कैसे करना है, यानी हमने दस नंबर आगे बढ़ाने हैं तो टेंस पर जो हमारे पास वैल्यू होगी उसका एक एक नंबर इंक्रीज़ करते जाएंगे तो हमारी काउंटिंग स्किप काउंटिंग टेंस में कंप्लीट हो जाएगी। जैसे यहाँ पर हमारे पास दिया हुआ है थ्री हंड्रेड सिक्स, तो यूनिट जो है, यूनिट हमारे पास सिक्स है, यानी वन से सिक्स है और टेंस में है ज़ीरो। तो मैंने आपको बताया कि आपने टेंस में एक एक नंबर को इंक्रीज़ करते जाना है। यहाँ ज़ीरो है तो ज़ीरो के बाद हमारे पास क्या आता है वन, वन के बाद क्या आता है टू। तो अब ये नंबर बनते जाएंगे three hundred sixteen, three hundred twenty six, फिर यहाँ पे टू था टेंस में तो यहाँ टेंस में हो गया थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स। अब हम यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। Can you skip count ten steps forward, क्या आप इनमें टेन स्टेप फॉरवर्ड करके काउंटिंग को लिख सकते हैं? तो हम, मैंने आपको बताया था कि जब हमने टेन स्टेप फॉरवर्ड करना है तो किसको बढ़ाना है, टेंस को। जी, तो हम टेंस को बढ़ाएंगे तो फोर हंड्रेड ऐसे ही आ जाएगा। फोर हंड्रेड टेंस में हमारे पास है टू, तो वो बन जाएगा थ्री, फोर हंड्रेड थर्टी फाइव। अब हम लिखेंगे फोर हंड्रेड, टेंस को बढ़ाएंगे थ्री क्या बन जाएगा फोर, एक नंबर बढ़ जाएगा फोर हंड्रेड फोर्टी फाइव। इसी तरह से आगे लिखेंगे फोर हंड्रेड, यहाँ पे फोर था टेंस तो यहाँ पे फाइव हो जाएगा four hundred fifty five, four hundred, अब टेंस सिक्स हो जाएगा sixty five, four hundred seventy five, four hundred seven, four hundred eighty five. यानी हमने टेंस को एक एक नंबर बढ़ाते जाना है तो हमारी ten step forward counting complete हो जाएगी। अब हम आगे देखते हैं backward. When we skip counting ten steps backward, जब हम टेन स्टेप पीछे की तरफ कर दें, the digit in the tens place decrease by one, तो जो टेंस की जगह पर नंबर होगा उसको एक एक नंबर कम करते जाएंगे।
जैसे यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन है फोर हंड्रेड, अब ये यहाँ पर हमारे पास टेंस में है ज़ीरो, अब बढ़ा दिया तो वन हो गया। अगर हम इसको बैकवर्ड करते यानी पीछे की तरफ, तो यहाँ पर हमारे पास टेंस में था सिक्स और यहाँ पर एक नंबर टेंस में कम हो जाएगा तो ये हो जाएगा फाइव। इसी तरह से फाइव में टेंस में एक नंबर कम हुआ तो यहाँ हो जाएगा फोर और इस नंबर को हम पढ़ेंगे फोर हंड्रेड फिफ्टी और फोर हंड्रेड फोर्टी। ऐसे ही आगे हर टेंस में एक एक नंबर को कम करते जाएंगे। अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हमें क्वेश्चन दिया हुआ है सेवन हंड्रेड नाइन्टी फोर, तो हम जब टेंस की प्लेस को कम करेंगे, यहाँ पे टेंस में हमारे पास है नाइन, तो यहाँ पर हो जाएगा eight, seven hundred eighty four, seven hundred, यहाँ पे एट था टेंस में तो यहाँ पे आ जाएगा सेवन, सेवेंटी फोर। अब यहाँ पे आएगा seven hundred sixty four, seven hundred fifty four, seven hundred forty four और यहाँ पर हमारे पास आएगा सेवन हंड्रेड थर्टी फोर। यानी हमने टेंस को एक एक नंबर कम करते जाना है तो हमारी ten step backward counting complete हो जाएगी। डियर स्टूडेंट्स, I hope कि आपने फॉरवर्ड काउंटिंग और बैकवर्ड काउंटिंग को अच्छी तरह से सीख लिया है। अब आप टेन स्टेप बैकवर्ड और टेन स्टेप फॉरवर्ड काउंटिंग को कर सकते हैं। इसके अलावा आपने असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर्स को तरतीब देना सीखा है। आपने इन क्वेश्चंस की घर में प्रैक्टिस करनी है।